हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे YouTube channel में। बात करेंगे इस वीडियो में ट्रांसफ़र को लेकर अपडेट्स, जानकारी और न्यूज़ की। चैनल पर पहली बार है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे भी अपडेट्स मिलते रहेंगे। बात करेंगे थर्ड ग्रेड शिक्षकों के ट्रांसफ़र को लेकर चल रही न्यूज़ अपडेट्स की। तो बताया जा रहा है कि अब फिर शिक्षक जो है महापड़ाव की तैयारी शुरू कर रहे हैं, तो स्थानांतरण को लेकर सड़कों पर उतरेंगे शिक्षक। 17 मई को प्रदेश स्तरीय आंदोलन जयपुर में होगा शुरू। इस बार महापड़ाव की तैयारी है, छुट्टियां शुरू होने वाली है, ग्रीष्मकालीन अवकाश शुरू हो रहा है शिक्षकों के लिए। ऐसे में महापड़ाव की तैयारी भी शुरू हो गई है। स्थानांतरण को लेकर आर पार की लड़ाई लड़ी जाएगी और इसमें स्थानांतरण को लेकर सड़कों पर उतरेंगे शिक्षक। 17 मई को प्रदेश स्तरीय आंदोलन जयपुर में होगा शुरू। बता दें आपको, लंबे समय से जो शिक्षक साथी है, थर्ड ग्रेड टीचर्स है, ट्रांसफ़र के इंतज़ार को लेकर कई बार आंदोलन कर चुके हैं, कई बार जो है कई जगह जा के आ गए हैं आंदोलन को लेकर, नेताओं से मंत्रियों से भी मिल चुके हैं, लेकिन अभी तक उनके लिए कोई नीति नियम निर्देश जारी नहीं हो रहे हैं, ट्रांसफ़र को लेकर कोई अपडेट्स नहीं आ रहे हैं। इसी को लेकर अब महापड़ाव की तैयारी शुरू हो गई है। पूरी खबर आपको दिखाते हैं। तृतीय श्रेणी शिक्षकों के स्थानांतरण की मुख्य मांग को लेकर सरकार तक इसे पहुंचाने के लिए अब राजस्थान एकीकृत शिक्षक संघ धौलपुर ने पंचायत समिति परिसर में शांतिपूर्ण ढंग से बैठक का आयोजन किया और प्रदेश में 2.5 लाख तृतीय श्रेणी शिक्षक अपने तबादलों का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन सरकार ने अभी तक इनके लिए स्थानांतरण को लेकर कोई नियम निर्देश नीति नहीं बनाई है। ऐसे में लंबे समय से ये शिक्षक इंतजार कर रहे हैं, कोई नीति भी तैयार नहीं हो पाई है, जिसके चलते तृतीय श्रेणी शिक्षकों को लंबे समय से स्थानांतरण नहीं होने से काफ़ी निराशा और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसे में अब समय आ गया है कि समूचा शिक्षक समाज एकजुट होकर अपने हक की लड़ाई लड़े। इसके लिए 10 मई को प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर आंदोलन और फिर प्रदर्शन किया जाएगा। 10 मई को प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर आंदोलन और प्रदर्शन किया गया है। अब इसके बाद 17 मई को प्रदेश स्तरीय आंदोलन जयपुर में किया जाएगा। इस अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष और भी कई जो नेता हैं गण और अन्य शिक्षक उपस्थित रहे। तो प्रदेश स्तरीय आंदोलन अब शुरू होगा जयपुर में 17 मई से। इसके साथ ही जो खबरें आ रही हैं तो बता दें आपको, ट्रांसफ़र को लेकर लगातार शिक्षक विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं कि जल्द से जल्द थर्ड ग्रेड शिक्षकों के ट्रांसफ़र को ले जाए ताकि वो अपने इच्छित स्थान पर यानी गृह जिले में जा सके। इसके लिए शिक्षक संघ, पंचायती राज कर्मचारी संघ ने भी जगह जगह कलेक्टर को ज्ञापन सौंपे। हर वर्ग के कर्मचारियों के जब तबादले हो रहे हैं तो फिर 3 लाख थर्ड ग्रेड टीचर्स है, उनके तबादले ही क्यों रोक के रखे हैं? 3 लाख थर्ड ग्रेड शिक्षक हैं, उनके तबादले क्यों नहीं किए जा रहे हैं? हर वर्ग के कर्मचारियों के तबादले किए गए हैं, सरकार ने किए भी हैं, लेकिन केवल इन शिक्षकों के साथ ही भेदभाव क्यों हो रहा है? इसी को लेकर जो है प्रदर्शन किया जा रहा है हर जगह और लंबे समय से शिक्षक मांग कर रहे हैं थर्ड ग्रेड टीचर्स के ट्रांसफ़र को लेकर। राजस्थान शिक्षक और पंचायत राज कर्मचारी संघ ने भी तृतीय श्रेणी शिक्षकों को तबादलों से प्रतिबंध हटाने को लेकर सरकार से मांग की और उनका एक ही सवाल है कि जब हर वर्ग के कर्मचारी अफसर है, हर वर्ग का कर्मचारी उनका तबादला हो रहा है, तो ऐसे में तृतीय श्रेणी शिक्षकों की उपेक्षा क्यों हो रही है? ऐसे में अब राज्यव्यापी आंदोलन के द्वितीय चरण में बुधवार को जो भी है अध्यक्ष वगैरह हैं, कलेक्टर पर प्रदर्शन करके मुख्यमंत्री मुख्य सचिव के नाम कलेक्टर का ज्ञापन सौंपे हैं। ऐसे में इसके अलावा भी उनकी मांग है कि 2018 से 3 लाख तृतीय श्रेणी शिक्षक स्थानांतरण का इंतजार कर रहे हैं। लाखों शिक्षक शिक्षिकाएं अपने परिवार अपने घर से सैकड़ों किमी दूर बैठे हैं। टीएसपी है, डार्क जोन के ज़िलों में सेवाएं भी देते आ रहे हैं। 10 साल बाद भी सामान्य जिलों में समायोजन उनका नहीं हो पा रहा है, जबकि सरकार प्रतिवर्ष हर वर्ग के कर्मचारी और शिक्षकों के तबादले कर रही है। प्रदेश अध्यक्ष चौहान ने भी कहा कि प्रदेश सरकार जब तक 3 लाख तृतीय श्रेणी शिक्षकों का तबादला नहीं करेगी तब तक आंदोलन जारी रहेगा। और अगर 30 जून तक स्थानांतरण की प्रक्रिया पूरी नहीं की गई तो 17 मई को प्रदेश भर के शिक्षक जयपुर में महापड़ाव डालेंगे। तो ऐसे में अब कार्यक्रम तय हो रखा है, सभी शिक्षक एकजुट होकर प्रदर्शन करेंगे जयपुर पर और महापड़ाव डालेंगे। और सरकार से एक ही मांग है कि जल्द से जल्द थर्ड ग्रेड टीचर्स के ट्रांसफ़र खोले जाएं। अब देखते हैं सरकार के कानों में ये बात पहुंचती है या नहीं, और सरकार कब एक्शन लेती है, कब ट्रांसफ़र खोलती है, ये एक बड़ा मुद्दा है। और अब मौका भी है कि गर्मी की छुट्टियां भी हो गई है, तो ऐसे में काफ़ी समय है, अगर खोल दे तो सभी शिक्षक जो है अपने उचित स्थान जा सकते हैं और जुलाई में तो फिर वापस नया सेशन स्टार्ट हो जाएगा। अभी ही एक वक्त है कि वह ट्रांसफ़र खोल सकते हैं। तो ये ट्रांसफ़र को लेकर अपडेट्स थे। आप सभी के लिए धन्यवाद।